Hello everyone, welcome back to Edugram Learning platform. पिछले लेक्चर में हम लोगों ने एक टॉपिक कंप्लीट करा था, ये सारे टॉपिक हम लोगों ने कंप्लीट करा था जी, ठीक है जी। अब हम लोग इस लेक्चर में आगे डायमेंशंस ऑफ BUSINESS ENVIRONMENT के बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे। ध्यान दीजिएगा, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने इंपॉर्टेंस BUSINESS ENVIRONMENT के क्या है, BUSINESS ENVIRONMENT के फीचर्स क्या है, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी थी। इस क्लास में हम लोग, इस लेक्चर में हम लोग डायमेंशन ऑफ BUSINESS ENVIRONMENT के बारे में जानकारी लेंगे। बच्चे ध्यान दीजिएगा, सब लोग कंसंट्रेशन से एकदम ध्यान से सुनिएगा और ये आपको चीज़ें बिल्कुल समझ में आ जाएगी। बीएसटी बहुत आसान है, बस आप ध्यान से मेरी बातें सुनते जाइएगा जी। ध्यान से देखिएगा, सबसे पहला environment dimension, that is legal environment. अगर मैं बात करूं लीगल इन्वायरमेंट, तो ये लीगल इन्वायरमेंट क्या होता है इसको थोड़ा समझते हैं। क्लियर है पॉइंट? चलिए जी, लीगल इन्वायरमेंट मतलब सिंपल सा बात है। लीगल इन्वायरमेंट मतलब क्या है जी, सिंपल सा बात है। द लीगल इन्वायरमेंट कंसिस्ट, ये किस किस चीज़ को कंसिस्ट करता है? It consist of legislation passed by the parliament and state legislature. अब देखिए क्या होता है ना कि कभी-कभी कोई पार्लियामेंट में जो है एक लेजिस्लेशन पास होता है जिसको हम लोग बिल कहते हैं। क्या बोलते हैं जी? बिल कहते हैं, पार्लियामेंट बिल कहते हैं। या स्टेट गवर्नमेंट जो है वो भी पास करती है, वो भी कुछ बिजनेस से रिलेटेड चीज़ें पास होती है, ठीक है। इसकी वजह से आपके बिजनेस जो है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या हो जाता है जी, इन्फ्लुएंस हो जाता है। देखिएगा बच्चे, इस बात को समझिएगा। एक मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, अभी रिसेंट एग्जाम्पल ले रहा हूं। रिसेंट एग्जाम्पल क्या है, गवर्नमेंट ने एक बिल पास किया है जिसको हम लोग बोल रहे हैं जी फार्मर बिल। ये जो फार्मर बिल गवर्नमेंट ने पास किया है, इसकी वजह से बहुत प्रोटेस्ट हो रहे हैं। इसकी वजह से कुछ जो ग्रेन प्रोड्यूसिंग करने वाली जो यू नो आप कह सकते हैं फार्मर्स हैं या ग्रेन, ग्रेन को प्रोसेस करने वाली जो कंपनियां हैं, उनके BUSINESS ENVIRONMENT पे क्या हुआ है जी, असर आया है। इसका मतलब क्या है, देखिएगा ध्यान से देखिएगा। Knowledge of rules and regulation it's necessary for better business performance. Example Consumer Protection Act. देखिए सरकार ने कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट पास किया था, इसकी वजह से बहुत सारे बिजनेस में पॉजिटिविटी भी आई है और बहुत सारे बिजनेस में नेगेटिविटी भी आई है, क्योंकि अब जो है प्रोडक्ट आपको कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाना पड़ेगा। रीज़न क्या है, अगर प्रोडक्ट कंज्यूमर के लिए गलत है तो वो प्रोडक्ट जो है वो बैन होगा, वो प्रोडक्ट रुकेगा और कंज्यूमर जो है आपके कंपनी के ऊपर हैवी पेनल्टीज का डिमांड भी कर सकता है। क्लियर है पॉइंट?
जैसे सरकार ने एक न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज लाया था, न्यू इकोनॉमिक जो है वो क्या लाया, पॉलिसीज लाया 1991 में। इससे बिजनेस इन्फ्लुएंस हुई, बिजनेस में बहुत सारी पॉजिटिविटी आई। अब सरकार जो एफडीआई को परमिट कर, पर, परमिट करती है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ये सब जो लेजिस्लेशन है, ये सब जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या करती है, इन्फ्लुएंस करती है। अगर मैं बिहार गवर्नमेंट की बात करूँ तो बिहार गवर्नमेंट ने लीकर को बैन कर दिया, पूरे बिहार में बैन कर दिया। इससे क्या हुआ कि लीकर बनाने वाली जो कंपनियाँ हैं या जो लीकर बनाने बेचने वाली जो इंटरप्राइजेज हैं, उनकी बिजनेस क्या हुई, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या हुई, इन्फ्लुएंस हुई। तो सिंपल सा बात को समझिएगा, या मान लो सरकार ने जीएसटी लाया, तो जीएसटी क्या है, एक लेजिस्लेशन है। तो जीएसटी आने की वजह से बहुत सारे बिजनेस जो है इन्फ्लुएंस हुए। तो सरकार कोई भी रूल्स रेगुलेशन, कोई भी लेजिस्लेशन, पार्लियामेंट में कोई भी बिल पास करती है, वो भी आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या करती है जी, इन्फ्लुएंस करती है। समझ में आ रही बात? तो ये आपको इसको कह सकते हैं अलग अलग प्रोटेक्ट है। जीएसटी एक्ट आया, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट है, ऐसे कई एक्ट जो है सरकार जो है पास करते रहती है, मिनिमम वेजेस एक्ट है, ये सारी जो चीज़ें सरकार पास करती हैं जिसकी वजह से आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या होता है, इन्फ्लुएंस होता है। तो एक ऐसा है लीगल इन्वायरमेंट, लीगलिटी में कोई चेंजेज होने की वजह से भी आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या हो सकता है जी, इन्फ्लुएंस हो सकता है। देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। अब smoking is injurious for health, putting complete information on the labels consumer protection act. अब क्या है, अब हर सिगरेट्स के डब्बे पे आपको smoking is injurious for health लिखना क्या है जी, मैंडेटरी है। ये बातें आपको लिखनी पड़ेगी, आपको जो है अलग-अलग चीज़ें फोटोज उस पर चिपकाना पड़ेगा, ठीक है। या फिर 18 ईयर से कम के लोगों को आपको टबैको या निकोटीन बे, टबैको बेचना क्या है जी, अब मना है। ये सब जो लेजिस्लेशन पास होते हैं, रूल रेगुलेशन पास होते हैं, ये भी आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या करती है जी, इन्फ्लुएंस करती है। अब बात करता हूँ putting complete information on the labels. अब क्या है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में सारे प्रोडक्ट के बारे में सारी इंफॉर्मेशन आपको प्रोडक्ट पे लिखनी है। ये भी क्या है, आपके बिजनेस को डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्या कर रही है जी, इन्फ्लुएंस कर रही है। तो लीगल जो है, लीगल चीज़ें जो सरकार कानूनन बनाती है, सरकार बिल पास करती है, एक्ट पास करती है, वो भी आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या करती है जी, इन्फ्लुएंस करती है। दूसरा, दूसरा पॉलिटिकल इन्वायरमेंट। पॉलिटिकल इन्वायरमेंट भी आपके बिजनेस को बहुत लेवल पे इफेक्ट करती है। जैसे देखिएगा, consist of political stability and the policies of the government. अगर किसी देश के अंदर, अगर किसी देश के अंदर, किसी कंट्री के अंदर अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है तो बिजनेस जो है वहाँ क्या होगा, बिजनेस के लिए पॉजिटिव है।
अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है तो बिजनेस के लिए क्या है, निगेटिव है, क्योंकि कभी भी कानून चेंज हो सकता है, कभी भी उनका डिसीजन चेंज हो सकता है, क्योंकि कुछ कुछ गवर्नमेंट जो है वो क्या है जी, प्रो बिजनेस है, तो कुछ गवर्नमेंट जो है उनको अगेंस्ट बिजनेस भी माना जाता है, उनको प्रो लेबरर माना जाता है या प्रो एम्प्लॉय माना जाता है। समझ में आ रही बात? तो आपके बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो चीज़ें चेंज होंगी। कुछ गवर्नमेंट जो होती है, stable government creates confidence among the business people to invest in the long term project. अगर कोई गवर्नमेंट, अगर कोई गवर्नमेंट जो है वो क्या है, ध्यान दीजिएगा, एफडीआई ले आई है और वो गवर्नमेंट जो है स्टेबल है, तो बाहर के जो लोग हैं आपके देश में इन्वेस्ट करने को क्या हो जाएंगे जी, तैयार हो जाएंगे। अगर आपका गवर्नमेंट स्टेबल नहीं है, अगर गवर्नमेंट जो है गिर रही है, फिर आ रही है, फिर आ रही है, गवर्नमेंट बार बार चेंज हो रही है, तो कोई भी बड़ा इन्वेस्टर आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट करने से क्या होगा, डरेगा और बड़ा इन्वेस्टमेंट एफडीआई आपके यहाँ नहीं आएगी। क्लियर है पॉइंट? जैसे एग्जांपल और मैं बता रहा हूँ, Gujarat has established itself the best state for the Indian because of political support. Gujarat को आज के टाइम में बिजनेस करने के लिए, बिजनेस करने के लिए सबसे बेस्ट स्टेट कहा जाता है। रीजन क्या है? रीजन है वहाँ का पॉलिटिकल सपोर्ट। वहाँ का जो गवर्नमेंट है वो बिजनेसमैन को सपोर्ट करती है। मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ बच्चा, कैसे गवर्नमेंट जो है सपोर्ट करती है। पता है आपको टाटा नैनो, टाटा नैनो जो गाड़ी है इसकी कंपनी जो है सिंगूर में लगने वाली थी। कहाँ लगने वाली थी? सिंगूर में लगने वाली थी, जो वेस्ट बंगाल में थी। क्लियर है पॉइंट? बट वहाँ की जो ममता बनर्जी, ममता बनर्जी थी, उसने, उन्होंने इस प्लांट का बहुत ही विरोध किया, क्योंकि एक प्लांट जो है किसान की लैंड पे क्या की गई थी जी, ये प्लांट प्रपोज हुआ था। तो उसकी वजह से टाटा का नैनो का जो प्रोजेक्ट था वहाँ पे क्या हो गया जी, डिले हो गया और टाटा को वो सिंगूर की जो लैंड है वो वापस करनी पड़ी गवर्नमेंट को। अब क्या हुआ, अब समझिएगा इसका मतलब क्या हुआ, ये जो गवर्नमेंट थी बंगाल की वो प्रो बिजनेस नहीं थी, बट इसका उल्टा तुरंत इनविटेशन आया। कहाँ से इनविटेशन आया भाई साहब? इनविटेशन आया हमारे आज के प्राइम मिनिस्टर और उस समय के चीफ मिनिस्टर मोदी जी का। किसको आया? रतन टाटा को, कि आइए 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 हमारे गुजरात में मैं आपको लैंड देता हूं और यहाँ पे आप नैनो का प्लांट लगाइए। ये जो है ना, ये प्रो बिजनेस वाले डिसीजंस है। तो गुजरात जो है बिजनेस के मामला में क्या है, ज़्यादा फेवरेबल स्टेट से। ये क्यों, किसकी वजह से फेवरेबल स्टेट बना है? पॉलिटिकल सपोर्ट की वजह से, इस पर्सन की वजह से, मोदी जी की वजह से, बीजेपी की गवर्नमेंट की वजह से। तो एक पॉलिटिकल जो है वो भी आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या करती है जी, इन्फ्लुएंस करती है। आगे बढ़ते हैं।
तीसरा point, social environment. Social environment क्या है, ध्यान दीजिएगा, सोसाइटी में चेंजेस। सोशल इन्वायरमेंट मतलब क्या, सोसाइटी में changes. Include society in which the business work, literacy rate, customs, values, belief, its life style. अब क्या है कि जिस सोसाइटी में बिजनेस रन कर रही है, जिससे मान लो ये सोसाइटी है, इस सोसाइटी में बिजनेस रन कर रही है, तो इस सोसाइटी के कस्टम, बिलीफ, इस सोसाइटी के लिटरेसी रेट, इस सोसाइटी के लाइफ स्टाइल, इस बिजनेस को क्या करेगा जी, इन्फ्लुएंस करेगा। अगर उस सोसाइटी का लाइफ स्टाइल जो है बहुत ही हाई है तो वहाँ पे मर्सिडीज बीएमडब्ल्यू की गाड़ियाँ की बिक्री होगी। अगर सोसाइटी की लाइफ स्टाइल बहुत ही पुअर है तो आप वहाँ पे बीएमडब्ल्यू मर्सिडीज नहीं बेच पाएँगे। समझ में आ रही बात? तो डिपेंड करता है, अगर हाँ, अगर सोसाइटी जो है आज के टाइम में, अ, हेल्थ अवेयर हो चुका है तो वहाँ पे आप हेल्दी प्रोडक्ट्स का जो, अ, सेल होगा, वो डिमांड होगा, वो क्या होगा, ज़्यादा होगा। अगर किसी कंट्री, अगर किसी जगह पे, किसी सोसाइटी में लिटरेसी रेट ज़्यादा है तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ के कंज्यूमर ज़्यादा अवेयर होंगे। क्लियर है? अगर वहाँ पे कस्टम वैल्यूज़ जो है उस लायक होंगे तो सिंपल सी बात है, सोसाइटी का कस्टम वैल्यू, लिटरेसी रेट, ठीक है, लाइफ स्टाइल, बिलीफ, ये सब जो, जो है ये भी आपके बिजनेस को इन्फ्लुएंस करता है। एग्जाम्पल लीजिए, हेल्थ अवेयरनेस बढ़ने की वजह से जिम का डिमांड क्या हुआ है, बढ़ा है, और जो लो कैलोरीज वाले फूड्स हैं उसके डिमांड क्या हुए, बढ़े हैं। मतलब सोसाइटी जो चाहती है उसके, सोसाइटी जैसा भी चाहेगी उसके अनुसार आपका बिजनेस के लिए पॉजिटिविटी भी आएगा और निगेटिविटी भी आएगा। अगर आप जंक फूड बेचते हैं तो आपके लिए निगेटिव है, अगर आप हेल्दी फूड बेचते हैं तो आपके लिए क्या है जी, पॉजिटिविटी है। क्लियर है पॉइंट? आगे बात करते हैं बच्चा, ध्यान से देखिएगा सब लोग। अब इकोनॉमिकल इन्वायरमेंट के बारे में बात करते हैं। इकोनॉमिक इन्वायरमेंट क्या है? It consist of economic factor that influence the business in a country. Consist of economic factor that influence the business in a country. Economic factor जैसे सी नेशनल जीडीपी का क्या हाल है, कॉर्पोरेट प्रॉफिट्स का क्या हाल है, इन्फ्लेशन का क्या हाल है, एम्प्लॉयमेंट रेट क्या है, ये सब सारे जो फैक्टर हैं वो भी आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या करते हैं जी, इन्फ्लुएंस करते हैं। समझ में आ रही बात? ये भी आपके बिजनेस को क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं। चेंज इन इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन महँगाई बढ़ रही है तो आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। पॉलिसीज जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का वो होगा तो आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट आएगी। स्टॉक एक्सचेंज में फॉल हो रही है तो आपको बिजनेस को डायरेक्टली डायरेक्टली अफेक्ट होगा। अवेलेबिलिटी ऑफ लोन जो है वो अगर बढ़ रही है तो आपके बिजनेस के लिए क्या होगा जी, फ़ायदेमंद होगा। आपका जो मनी है, मनी डिवैल्यूएट कर रही है, वो आपके बिजनेस के लिए नुकसान होगा। अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हो तो वहाँ पे दिक्कत आएगी। मतलब सिंपल सा है, इकोनॉमिक इन्वायरमेंट की वजह से भी आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इफेक्ट होता है। जैसे कि देखिए इंटरेस्ट रेट, एग्जाम्पल लो, interest rate affect the demands for the car and home loan. अगर इंटरेस्ट रेट मार्केट में अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट जो है वो क्या कर दिया गया, घटा दिया, तो कार का डिमांड जो है क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अगर बढ़ा दिया तो कार का डिमांड जो है घट जाएगा। अगर घर का होम लोन, होम लोन की बात करूँ, उसका इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया तो जो बड़े-बड़े बिल्डिंग्स बन रहे हैं उसका डिमांड जो है घट जाएगा। अगर होम लोन का रेट जो है कमा, कम कर दिया गया तो उनकी डिमांड जो है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। मतलब सरकार जो है इकोनॉमिक जो भी चेंजेस होंगे उसकी वजह से भी आपके बिजनेस में पॉजिटिविटी और निगेटिविटी, आई मीन अपॉर्चुनिटीज और क्या आएंगे जी, थ्रेट्स आएंगे। समझ में आ रही बात, क्लियर है पॉइंट? कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत? जैसे इन्फ्लेशन मैंने बता दी, inflation, devaluation of money, interest rate बढ़ना घटना, चेंज इन द इन्फ्लेशन, ये सब सारी चीज़ें जो है आपके बिजनेस को अफेक्ट करेगी जी। क्लियर है पॉइंट? आगे बात, बात करते हैं। अब मैं बात करूँ टेक्नोलॉजिकल इन्वायरमेंट का। टेक्नोलॉजिकल इन्वायरमेंट क्या है? टेक्नोलॉजिकल इन्वायरमेंट मतलब क्या है? Includes forces relating to the scientific improvement and innovations. आज के टाइम में बहुत सारे साइंटिफिक इंप्रूवमेंट्स एंड इनोवेशंस हो रहे हैं, डेली बेसिस पे टेक्नोलॉजी चेंज हो रहा है। सोचो ना बच्चा, आज के 10 साल पहले आपका मोबाइल फ़ोन कैसा था, आज का मोबाइल फ़ोन कैसा है, आज के 10 साल का पहले का टीवी कैसा था, आज का टीवी कैसा है, मतलब आज के 10 साल पहले का कार कैसी थी, आज के 10 साल बाद की कार कैसी है। मतलब इनोवेशंस, टेक्नोलॉजी अपग्रेड हो रही है बच्चा। तो जो अपग्रेडेशन होता है वो भी आपके बिजनेस को क्या करता है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या करता है जी, इन्फ्लुएंस करता है। समझ में आ रही बात? तो ध्यान रखिएगा बच्चा। जैसे मान लो आपका जो स्टॉक एक्सचेंज है वो ऑटोमेटेड हो गया, आ, जो पेटीएम, गूगल पे, ये सब जो हुआ आज के पेमेंट सिस्टम को, बैंकिंग सिस्टम को क्या कर दिया जी, सबके पास पहुंचा दिया। पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज जो है ऑनलाइन अवेलेबल है, ये आपको फ़ायदे की बात है। तो ये सारे जो नए नए जो इनोवेशंस आने, provide new ways and techniques to producing goods and services of doing business. आप सोचो आज पता है ऐसा ऐसा बिजनेस है ना बच्चा, आज के टाइम में ऐसा ऐसा बिजनेस है जो कल के टाइम में कभी बिजनेस हुआ नहीं करता था। अब पैसा ट्रांसफर करना बिजनेस हो गया, गूगल पे, पे फोन, पेटीएम, ओला, उबर, ओयो रूम्स, ये सब जो चीज़ें आज के टाइम, आज के पहले बिजनेस नहीं थी, बट आज बड़ी बिजनेस बनी हुई है। आज बायजू की बात कर रहा हूँ, आज बड़ी बिजनेस बनी हुई है, क्योंकि टेक्नोलॉजी जो है वो क्या हुई है, अपग्रेड हुई है, इनोवेशंस हुआ है, इंप्रूवमेंट हुई है, साइंटिफिक इंप्रूवमेंट हुए, इसकी वजह से भी आपके बिजनेस जो है डायरेक्टली एंड डायरेक्टली क्या हुए, अफेक्ट हुए हैं। जो एलसीडी मॉनिटर थे वो चले गए, अब, अब क्या है जी, टीएफटी मॉनिटर जो है चले गए, अब एलसीडी आ गया है, अब एलईडी आ गया है, अब अलग अलग, अलग अलग चीज़ें। पहले जो है नॉर्मल, अ, अ, क्यूवर्टी फ़ोन हुआ करता था, अब एंड्रॉयड फ़ोन्स आ गए हैं। तो ये पहले जो है डिजिटल कैमरा हुआ, अ, स-, अ, डिजिटल कैमरा हुआ करता था, अ, रील वाला कैमरा, फिर डिजिटल कैमरा, फिर जो आज के टाइम में जो है टोटली आपके पास you know D, D S L R, S L R, D S L R जैसी चीज़ें जो है मार्केट में क्या है जी, अवेलेबल है। What it means कि टेक्नोलॉजी क्या हो रहा है जी, चेंजेस और मोबाइल फ़ोन का, ईमेल्स का, फिक्स लाइन का, लेटर्स का, ये सब जो है टेक्नोलॉजी चेंज हुआ है, तो ये भी आपके बिजनेस को डायरेक्टली एंड डायरेक्टली क्या करती है जी, इन्फ्लुएंस करती है। क्लियर है पॉइंट? होप सो ये बातें आपको समझ में आ रही होगी।
अब मैं आगे बात करता हूँ। देखिए चारों चीज़ें, फोर डायमेंशंस आपके legal environment, political environment, economical, social और टेक्नोलॉजिकल। ये आपके पांच इन्वायरमेंट्स हैं। पांचों इन्वायरमेंट्स के बारे में आपको मैं डिस्कस कर चुका हूँ, बता चुका हूँ, सारे को एग्जाम्पल से भी मैं आपको समझा दिया हूँ। क्लियर है पॉइंट? लीगल मतलब सरकार जो कानून बनाती है, पॉलिटिकल मतलब सरकार की government, BJP, Congress government, technological मतलब जो साइंटिफिक इंप्रूवमेंट है, सोशल मतलब सोसाइटी क्या चाहती है, इकोनॉमिकल मतलब अलग अलग चीज़ें, इन्फ्लेशन वगैरह, जीडीपी वगैरह, नेशनल इनकम वगैरह, ये सारे जो इकोनॉमिकल इन्वायरमेंट हैं ये भी आपके बिजनेस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। क्लियर है पॉइंट? होप सो ये बातें आपको समझ में आ गई होगी। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास एक नया जो टॉपिक है वो है इकोनॉमिक इन्वायरमेंट इन इंडिया। अगर मैं बात करूं इंडिपेंडेंस के टाइम का, आज़ादी के समय की बात करूं, तो आज़ादी के समय में हमारे देश का क्या स्थिति था, इसके बारे में थोड़ा हम लोग बात कर लेते हैं। ठीक है जी, आज़ादी के समय में हमारे देश का क्या स्थिति था इसके बारे में बात करते हैं, उसके बाद क्या सिचुएशन हुआ। आज़ादी के टाइम में हमारे देश का जो agriculture and rural in, uh, uh, rural about 70% of the working population was employed in agriculture. 70% लोग थे जो एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व थे। 85% पीपल जो था गांव में रहता था। Production was carried using irrational low productivity technology. Technology के नाम पे हम जीरो थे, प्रोडक्टिविटी हमारी बहुत ही कम थी। This were no goods public health system, हमारे यहाँ कोई पब्लिक हेल्थ सिस्टम अच्छा नहीं था। ये this was the situation, this was the situation during 1947, 1947 के आसपास जब देश हमारा आज़ाद हुआ था। ठीक है बच्चा, अब आगे बात करते हैं। अब देश जब आज़ाद हुआ तो हमारे देश का कुछ गोल था, rapid economic growth to raise the standards of living. अब पीपल के स्टैंडर्ड्स ऑफ लिविंग को बढ़ाने के लिए रैपिड ग्रोथ का रिक्वायरमेंट था, तेजी से ग्रोथ होना बहुत ज़रूरी था। रिड्यूस अनएम्प्लॉयमेंट, जो बेरोजगारी फैली हुई थी, जो गरीबी फैली हुई थी, उसको हटाना था। सेल्फ रिलायंट होना था, हम लोग बहुत सारी चीज़ों के लिए जो है अब बाहर के लोगों पे क्या थे जी, डिपेंडेंट थे, तो हमको सेल्फ रिलायंट होना था अपने फूड ग्रेन के लिए, अपने प्रोडक्ट्स के लिए। Reduce the inequalities of income and wealth, लोगों के बीच में वेल्थ का और इनकम का जो इनइक्वलिटीज़, कोई गरीब है तो बहुत ज़्यादा गरीब है, कोई अमीर है तो बहुत अमीर है, इनको गैप को भरना था। Adapt the socialist pattern of development, हम लोग को ऐसा पैटर्न ऑफ डेवलपमेंट अडाप्ट करना था जो सोसाइटी को वेलफेयर दे, सिर्फ प्रॉफिट की बात न करे, सोसाइटी को वेलफेयर दे। इसके लिए ये हमारा there was a goal. But in 1991, but 1991 आते आते हमारे देश का सिचुएशन क्या हुआ, कि हमारी जो हैवी इंटरनल डेट, हम लोग बहुत ही कर्ज में डूब गए। Low overall agriculture production, agriculture production low था, food grain productions and industrial production सब लो हो गया था। इन्फ्लेशन जो है तेरह से चौदह परसेंट पे चल रही थी। हमारा फॉरेन ट्रेड श्रिंक कर गया था, इंपोर्ट श्रिंक कर गया था। डेप्रिसिएशन ऑफ रुपी जो है 26% percent via wise wise US dollar 26 percent depreciate हो गया था। Fall of foreign exchange reserve, हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व नहीं थे। Reserve Bank of India place 46 ton of the golds to bank देंगे England to the loan to the 60 millions, 60 millions dollars loan देने के लिए हमारे 47 टन गोल्ड जो है गिरवी रख लिए गए थे। This was the situation, this was the situation कब? जब हमारा देश आई मीन 1991 में था बच्चा। देखिएगा, ध्यान रखिएगा, ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक आगे बढ़ते हैं बच्चा। देखिए फिर, फिर 1991 में ये सिचुएशन आने के बाद हमें एक प्राइम मिनिस्टर बने 2003 में। उस समय हमारे देश के फाइनेंस मिनिस्टर थे कौन? मनमोहन सिंह। उन्होंने एक न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज लाया। गवर्नमेंट ने जुलाई 1991 में न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज लाया। न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज करने का मतलब कि अब एक नए पॉलिसीज पे इकोनॉमी चलेगी, जो हमारा पहले का पॉलिसीज था उसको हम हटाएँगे और नया पॉलिसीज लाएँगे। तो 1991 में न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज आया, जिसका मेन तीन चीज़ें थी। तीन मेन चीज़ें थी जिसमें एक था लिबरलाइजेशन, दूसरा था प्राइवेटाइजेशन और तीसरा था ग्लोबलाइजेशन। ये तीनों का मीनिंग हम समझेंगे बच्चा। ये तीन मेन एलिमेंट्स थे न्यू इकोनॉमिक, न्यू इकोनॉमिक जो पॉलिसी था उसके तीन मेन एलिमेंट्स थे, liberalisation, privatisation and globalisation. Liberalisation का मतलब समझाऊँगा, ग्लोबलाइजेशन का मतलब समझाऊँगा एंड प्राइवेटाइजेशन का मतलब समझाऊँगा, तीनों समझाऊँगा। आइए एक एक करके समझते हैं बच्चा। देखिए अगर मैं बात करूं लिबरलाइजेशन का, इसका मतलब क्या होता है? Liberate industry from the chains of the licensing system. क्या था ना कि 1991 के पहले, 1991 के पहले हमारे जितने भी इंडस्ट्री थे उनको लाइसेंसिंग कोटा में फंसा दिया गया था। हर चीज़ के लिए आपको लाइसेंस लेना पड़ता था, हर चीज़ के लिए कोटा सेट किया हुआ था। बट लिबरलाइजेशंस करने के बाद हमने सारे लाइसेंसिंग एंड कोटा सिस्टम को क्या कर दिया जी, एबोलिश कर दिया, लिबरेट कर दिया, हटा दिया। पहली बात। दूसरा, सरकार की जितनी भी पब्लिक सेक्टर्स की कंपनियाँ थी, जितने भी पब्लिक सेक्टर्स की कंपनियाँ थी, सारी कंपनियाँ लॉस में चल रही थी क्योंकि लैक ऑफ पुअर मैनेजमेंट की वजह से। तो सरकार को लगा कि मैनेजमेंट को सही करने के लिए इस कंपनी को प्राइवेट के हाथों में दे दिया जाए और इससे दो फायदा होगा, एक तो सरकार के पास पैसे भी आ जाएँगे और कंपनियाँ का मैनेजमेंट भी क्या हो जाएगा जी, इंप्रूव हो जाएगा, कंपनी प्रॉफिट में आ जाएगी, ये अच्छी बात है देश के लिए। तो सरकार ने क्या किया, reduce the role of the public sector. उसने अपने प्राइवेट सेक्टर्स जो है ना, प्राइवेट सेक्टर्स, पब्लिक सेक्टर्स, उसको प्राइवेट को बेचना शुरू कर दिया।
और साथ में बहुत सारे एरिया थे जिसको पब्लिक सेक्टर के लिए रिजर्व किया गया था, उसको डी रिजर्व कर दिया गया और धीरे धीरे करके उसको डी रिजर्व किया गया, इन द सेंस कि अब उसमें प्राइवेट सेक्टर लोग भी काम कर सकते थे, ठीक है जी। और तीसरा मेन काम हुआ ग्लोबलाइजेशन का। इसका मतलब क्या हुआ? Encouraging foreign private participation in India industry development. हमने बाहर के लोगों को इन्वाइट किया, आइए हमारे यहाँ बिजनेस करिए और हम आपके यहाँ बिजनेस करेंगे। मतलब अपने इंडिया को, इंडिया के इंडिया के इंडिया के ट्रेड को हमने बाहर, आई मीन फॉरेन के ट्रेड के साथ क्या कर दिया जी, कोलैबोरेट करवा दिया, आप कह सकते हैं इंटीग्रेट कर दिया। क्लियर है पॉइंट? तो ये तीन मेजर चेंजेस लिए गए, liberalisation, privatisation and globalisation. Clear है पॉइंट? होप सो ये बातें आपको समझ में आ गई होगी। आगे बात करते हैं बच्चा। अब चलिए एक एक करके हम लोग समझते हैं कि लिबरलाइजेशंस के अंदर क्या किया गया, प्राइवेटाइजेशंस के अंदर क्या किया गया और ग्लोबलाइजेशंस के अंदर क्या किया गया। ये तीनों बातें हम लोग समझते हैं। देखिए लिबरलाइजेशंस में क्या हुआ, freedom in fixing the price of goods and services. पहले क्या था कि गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस जो है गवर्नमेंट फिक्स करती थी, गवर्नमेंट रेगुलेट करती थी। गवर्नमेंट कहती थी नहीं नहीं इससे ज़्यादा प्राइस नहीं रखना है, इससे ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमाना है। जिसकी वजह से क्या होता कि प्राइवेट इन्वेस्टर जो है बिजनेस में एंट्री नहीं करते थे। क्यों? क्योंकि प्राइवेट इन्वेस्टर क्यों आएगा? प्रॉफिट कमाने के लिए, और जब वो प्राइस ही डिसाइड नहीं कर पाएगा तो वो फिर क्यों आएगा? तो सरकार को लगा कि नहीं, ये जो सिस्टम है ना प्राइस डिसाइड करने वाला, ये सिस्टम बिजनेसमैन के पास ही होना चाहिए, इनका राइट जो है बिजनेसमैन के पास ही होना चाहिए और ये राइट बिजनेसमैन को दे दिया गया, राइट। तो freedom in fixing the price of the goods and services, ये, अ, गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस फिक्स करने का जिम्मेवारी किसको दे दिया गया? बिजनेसमैन को, पहला। दूसरा, जितने भी लाइसेंसिंग लगा हुआ था, हर चीज़ पे जो लाइसेंसिंग लगा हुआ था, लाइसेंस लो, कोटा है, ठीक है जी, तो सारे लाइसेंसिंग सिस्टम को हटा दिया गया। अब कोई भी बिजनेस करने के लिए आपको लाइसेंस का रिक्वायरमेंट नहीं है। कुछ बिजनेस को छोड़ दीजिए जो बहुत ही, अ, जैसे कि ड्रग लाइसेंस, जैसे मेडिसिन्स वगैरह, हॉस्पिटल्स वगैरह करने के लिए आपको लाइसेंस चाहिए, otherwise most of the business में लाइसेंसिंग सिस्टम को हटा दिया गया, ठीक है जी। फिर सरकार ने क्या किया, सरकार ने टैक्स को रिड्यूस कर दिया, लिफ्टिंग अननेसेसरी कंट्रोल, जो सरकार अननेसेसरी कंट्रोल लगाई हुई थी बिजनेस के ऊपर, ये करना है, ये नहीं करना है, ये चीज़ करने के परमिशन, ये चीज़ करने, इस सब कंट्रोल को हटा दिया और टैक्स को रिड्यूस किया, जिससे क्या हुआ कि प्राइवेट इन्वेस्टर्स को अब फ़ायदा लगने लगा, अब लगा कि प्रॉफिट का चांसेस बन रहा है, तो उन्होंने इन्वेस्ट करना शुरू किया।
उसके बाद making easier to attract foreign capital and technology to India. उसने F D I, F D I, F D I क्या होता है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। दो तरह का बात होता है बच्चा। पहले हम लोग ना बाहर से सिर्फ लोन लेते थे, हम लोग इन्वेस्टमेंट नहीं मंगवाते थे, क्योंकि हमको डर था कि कहीं पता नहीं फिर ईस्ट इंडिया कंपनी जैसा ना हो जाए। तो हमने जो है एफ डी आई को अलाउ कर दिया कि बाहर के आदमी आकर के इंडिया में आराम से बिजनेस कर सकते हैं, अपने पैसे लगा सकते हैं। तो ये भी चीज़ें हमने क्या किया जी, अबॉलिश किया, हमने इस, इसको ईजियर बना दिया ताकि बाहर के लोग आकर के हमारे यहाँ बिजनेस कर सकें। Simplifying the procedure for the import and export, हमने इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के प्रोसीजर्स को सिंप्लीफाई कर दिया। इंपोर्ट एक्सपोर्ट में जो हमने कॉम्प्लिकेशंस लगाए हुए थे, हमने टैरिफ वगैरह लगाया हुआ था, उस सारे को हमने हटा दिया। टैरिफ कोटाज वगैरह लगाए हुए थे, सबको हमने हटा दिया। इसके प्रोसीजर्स को बहुत सिंपल कर दिया, जिसकी वजह से हम अपने दे-, दूसरे देश में भेज सके और दूसरे देश का गुड्स जो है हमारे इंडिया में आ सके। ये चीज़ें क्या हो गई जी, आसान हो गई। इस सब सारी चीज़ें करने की वजह से कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ, जिसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। अब देखिए, अब प्राइवेटाइजेशंस, एक और नया काम प्राइवेटाइजेशन, इसमें क्या किया गया? इसमें जो है ना basically greater role to the private sector and reduce the role of the public sector. 1991 के पहले मैं बात करूं, 1991 के बाद पहले तो ज़्यादा जो सेगमेंट था वो किसके हाथ में था? पब्लिक सेक्टर के हाथ में था। लेकिन 1991 के बाद ये चीज़ें पब्लिक सेक्टर से निकल के किसके हाथ में दे दी गई जी? प्राइवेट सेक्टर के हाथ में दे दी गई। इससे क्या हुआ? इससे क्या हुआ कि प्राइवेट सेक्टर्स जो हैं ज़्यादा इंकरेज हुए बिजनेस करने के लिए, तो ये जी देश के लिए फ़ायदे की बात हुई। अब क्या है, to improve the efficiency PSUs given to the autonomy. PSU को ऑटोनॉमी दे दिया, कुछ पीएसयू को तो बेच दिया गया बाकायदा प्राइवेट कंपनी के हाथ में। इससे क्या हुआ कि उनकी जो इफिशियंसी है वो इम्प्रूव हुई, उनकी मैनेजमेंट क्या हो गई, सब आ, सही हो गई। फिर क्या है, transforming the public sector enterprises to the private sector. मैंने कहा ना कि उसको डिसइन्वेस्टमेंट कहते हैं, जहाँ पे प्राइवेट सेक्टर इंटरप्राइजेस को, पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस को जब प्राइवेट के लोगों को बेचा जाता है तो उसको क्या नाम दिया जाता है, डिसइन्वेस्टमेंट। तो डिसइन्वेस्टमेंट किया गया, जिससे कि क्या हुआ, उस सारी पीएसयूज जो लॉस में चल रही थी उनका मैनेजमेंट इंप्रूव हो गया और बहुत सारे जो है प्रॉफिट में भी आ गए। तो इन सब चीज़ों करने के लिए तीन बड़े मेजर स्टेप्स क्या किए गए जी, लिए गए। अब तीसरा जो है ग्लोबलाइजेशन में क्या-क्या काम किया गया, ध्यान दीजिएगा। Mixing the economy of the country with the world economy. अब क्या था, पहले हम लोगों ने बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा रखे थे कि नहीं नहीं हम इंडिया में इंपोर्ट नहीं होने देंगे, हम इंडिया से कोई चीज़ एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, राइट। तो ये सब जो हमारा सिस्टम था उसको हमने हटा दिया। इससे क्या हुआ कि हमारा जो इंडिया है ना, वर्ल्ड इकोनॉमी से क्या हो गया जी, इंटीग्रेट हो गया, मतलब जुड़ गया। अब वर्ल्ड इकोनॉमी से जुड़ने से क्या होगा कि हम बाहर के सामान अपने यहाँ मंगवा सकते हैं, अपने सामान बाहर बेच सकते हैं, ये फैसिलिटी हमें मिल गई। अब देखिए, creations of network and activities to go beyond the economic, social and geographical boundaries.
अगर, अगर इंडिया को ग्लोबलाइज नहीं, इंडिया के ट्रेड को ग्लोबलाइज नहीं करोगे तो आप ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज में सिमट करके रह जाओगे। लेकिन जब ग्लोबलाइजेशन हुआ तो हमारी कंपनी जो है बाहर जाके भी गुड्स बेचना शुरू कर दी, बाहर की कंपनियाँ हमारे यहाँ आना शुरू कर दिए। इससे हमारे लिविंग स्टैंडर्ड्स क्या हो गए जी, इंप्रूव हो गए, और हमारी प्रोडक्ट्स अगर बाहर जाने लगे इससे हमें फॉरेन एक्सचेंज कमा करके भी हम लोग लाने लगे। उसके बाद क्या है, increase in the level of interaction, interaction, interdependence among the various nations of the global economy. अब सारे लोग इंटरेक्ट होते हैं, सारे इकोनॉमी जो है जितने भी बड़े-बड़े देश हैं एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं और सब लोग जो है एज आज के टाइम में एक ग्लोबल इकोनॉमी के रूप में उभर गए हैं, एक ग्लोबल विलेज बन गया है पूरा वर्ल्ड। सब एक दूसरे से क्या है, डिपेंडेंट है, इंटरडिपेंडेंट है, रिलेटेड है। इससे क्या हुआ कि देश के अंदर ना, वर्ल्ड के अंदर पीस हुई, शांति आई। शांति आने का मतलब क्या होता है कि अगर कोई भी देश को कुछ खतरा होता है उससे दूसरे देश को नुकसान होने लगता है। तो इससे क्या हुआ, चलो जी सब लोग मिलजुल के रहेंगे, ठीक है, क्योंकि सब एक दूसरे से इंटर रिलेटेड और इंटर डिपेंडेंट हो गए। क्लियर है पॉइंट? अब देखिए ये तीनों चीज़ों करने की वजह से, ये तीन चीज़ें करने से हमारा इम्पैक्ट क्या हुआ, क्या क्या इम्पैक्ट हुआ, एक्चुअली में क्या फ़ायदा हुआ। सबसे पहला फ़ायदा जो हुआ कि एमएनसीज, ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले impact of government policy changes, इससे क्या हुआ कि हमारा एमएनसी से threats, huge entry of multinational in India market brings new challenge to the Indian industry to compete with them. अब क्या हुआ कि जब बाहर से बड़े-बड़ी कंपनियां हमारे यहाँ आकर के काम करना शुरू की तो हमारी जो लोकल कंपनियां थी उनको कम्पीट करने के लिए उस लेवल पे आना पड़ा। तो ये इम्प्रूवमेंट हुई उनकी कंपनियों में, और जो कम्पीट नहीं कर पाई वो बंद भी हो गई। समझ में आ रही बात? जो कम्पीट नहीं की वो कंपनी क्या हो गई जी, बंद भी हो गई। एक मिनट बच्चा वेट कीजिएगा, बस दो मिनट, ओके डन। अब ध्यान दीजिएगा सब लोग। अब क्या हुआ, कंपीट करना तो क्या हो गया, बंद भी हो गई। पहली बात थ्रेट्स टू द एमएनसीज। फिर है, फिर बात करें, जैसे देखिए अगर मैं बात करूं, ध्यान से देखिएगा सारे लोग, बात करूं गोदरेज इंडिया की कंपनी है, फॉरेन जेंट्स जो है पेप्सी की जो है वो क्या है जी, ट्रॉपिकाना है। तो ट्रॉपिक, ट्रॉपिकाना आई तो गोदरेज भी हमारा जो है वो कम्पीट कर रही है मार्केट के अंदर। ये पॉजिटिविटी हुआ कि हमारी जो लोकल कंपनियां थी वो एमएनसी से कम्पीट करने लायक बनी। दूसरा बात, reproductions of budgetary support to the public sector. अब पब्लिक सेक्टर्स को budgetary support, the central government budgetary supports for financing the public sector has decline. To survive and grow PSU will have to more efficient and generate their own resources. अब क्या हुआ कि the central government budgetary support of financing the public sector has decline. अब क्योंकि पब्लिक सेक्टर इसके पास नहीं थे तो ये डिक्लाइन हुआ, तो इसके सर्वाइवल के लिए to survival and grow PSU will have to more efficient. जितने भी पीएसयू बचे हुए थे वो और इफिशिएंट बनाना बहुत ज़रूरी था, तो सरकार ने उसको और इफिशिएंट बनाया, जैसे कि कुछ State Bank of India, well या ओएनजीसी जैसी कंपनियां थी, उनको क्या किया गया जी, और ज़्यादा आप कह सकते हैं कि इफिशिएंट बनाया गया, जिससे कि सरकार को बहुत सारे पैसे आए ताकि अपने बजट में क्या मिल सके, इनको सपोर्ट मिल सके, खर्च एक्सपेंडिचर में इनको सपोर्ट मिल सके। तीसरा भाई कंपटीशन इंक्रीज हुआ। अब पहले क्या थी कि जब हमारी कंपनियाँ थी तो सिर्फ हमारे लोकल्स में ही कंपटीशन होता था। अब जब नई नई कंपनियाँ बाहर से आई तो कंपटीशन क्या हो गया जी, इंक्रीज हो गया। सोचिए पहले एयरटेल जैसी अब बीएसएनएल जैसी कंपनियाँ थी, वोडाफोन ऐसी कई कंपनियाँ मार्केट में आई, बैंकिंग सेक्टर में, टेलीकॉम सेक्टर में, एयरलाइन सेक्टर्स में, आ, आज के टाइम में रिटेल सेक्टर्स में, हर जगह पे आज के टाइम में बाहर की कंपनियाँ काम कर रही हैं, जिससे कि हमारे कॉम्पिटिशन जो मार्केट में है बढ़ते हैं। और कंपटीशन जब बढ़ता है, जब भी कंपटीशन इंक्रीज होता है, उसका फ़ायदा किसको मिलता है, कंज्यूमर को फ़ायदा मिलता है। तो हमारे देश में ये फ़ायदा मिल रहा है जी। फिर क्या है, मोर डिमांडिंग कस्टमर। अब जब नए नए प्रोडक्ट्स मार्केट में अवेलेबल हो गए तो कस्टमर जो है अवेयर हो गया, कॉम्पिटिटिव मार्केट जो है कंपटीशन वाला हो गया, तो कस्टमर के पास वाइडर चॉइस अवेलेबल हो गए, उसके पास बेटर क्वालिटी चीज़ों को खरीदने के लिए क्या हो जी, हो गया जी, ऑप्शंस अवेलेबल हो गया। तो मोर डिमांडिंग आप कह सकते हैं कस्टमर जो है डिमांडिंग हो गया, कस्टमर जो है अच्छे प्रोडक्ट खरीदने के लिए क्या होने लगा जी, आगे बढ़ने लगा, क्योंकि उसके पास कई ऑप्शंस अवेलेबल हैं। क्लियर है पॉइंट। फिर मार्केट ओरिएंटेशन, इसका मतलब क्या होता है, earlier firm use to produce first and go to the market the sale it. पहले क्या था कि पहले फर्म जो है किसी गुड्स को प्रोड्यूस करती थी, फिर मार्केट में जाती थी और जाकर के क्या करती थी, सेल करती थी। बट अब क्या हुआ, नहीं, पहले कंज्यूमर को पता करो कंज्यूमर क्या चाहता है, कौन सा प्रोडक्ट चाहता है, फिर प्रोडक्शन करो। मतलब अब जो प्रोडक्ट बन रहे हैं वो कंज्यूमर के अकॉर्डिंग बन रहे हैं, ना कि प्रोड्यूसर्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब कंज्यूमर के नीड के अनुसार गुड्स को बनाए जा रहे हैं, सर्विसेज को बनाई जा रही है और उनको क्या की जा रही है जी, दी जा रही है। क्लियर है पॉइंट। जैसे देखिए मैकडोनल्ड्स, मैकडोनल्ड्स जो है इंडियन मार्केट में आई तो भाई इंडियन टेस्ट के अनुसार टिक्की आलू बर्गर, मैकाल, मैकालू टिक्की जो बर्गर लेके आई, इसका मतलब क्या है कि मैकडी को लगा कि नहीं, मैकालू टिक्की आलू जो है इंडिया में लोग बहुत पसंद करते हैं, तो हमको इस तरह का जो है वो चीज़ें बनानी पड़ेगी। इंडिया में स्पाइसेस ज़्यादा खाते हैं, थोड़ा हमको स्पाइसेस क्रंची बनाना पड़ेगा। क्लियर है पॉइंट। तो आपको इंडियन मार्केट के अनुसार क्या करना पड़ेगा जी, ढलना पड़ेगा। मार्केट ओरिएंटेशन इसी को बोलते हैं। और जी essential for changes. After 1981 the business firm have become confused and have the continuous modification. अब क्या है कि बिजनेस फर्म जो है अब कंटिन्यू मॉडिफाई करती है अपने प्रोडक्ट में, ठीक है जी। अब देखिए व्हील हो या सर्फ एक्सेल हो, अफ्लुएंट चेंजेस एंड इनोवेशंस करते रहती है ताकि कस्टमर को, कस्टमर को हर चीज, प्रोडक्ट जो है हमेशा कुछ नया लगे, ठीक है, ताकि कस्टमर उसके प्रोडक्ट से जुड़े रहें, प्रोडक्ट क्या करते रहे, खरीदते रहें। तो इसेंशियल फॉर चेंजेस भी हुआ। फिर rapidly change in technological environment, technological environment में रैपिड चेंज हुआ। Companies are making the huge investment in the research and development. आज की कंपनियाँ जो है रिसर्च एंड डेवलपमेंट में ह्यूज इन्वेस्टमेंट करती है। ग्रो फास्टर कंपनीज जैसे कि हुंडई जैसी कंपनियाँ, या फिर ऐसी कई कंपनियां हैं मार्केट में जो रैपिड चेंजिंग टेक्नोलॉजी जो है लेकर के आ रही हैं, उससे हमारे इंडियन मार्केट को क्या हो रहा है जी, फ़ायदा हो रहा है। समझ में आ रही बात? ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। और आपके एक जो टॉपिक है डीमोनेटाइजेशन आपके सिलेबस में नहीं है, तो ध्यान रखिएगा ये टॉपिक को पढ़ने का रिक्वायरमेंट नहीं है बच्चा, सिलेबस से क्या कर दिया, हटा दिया गया है। तो ये सारे जो हैं, आप अगर क्वेश्चंस आपसे पूछेगा कि इम्पैक्ट बताइए, तो आप यहाँ पे चार पांच पॉइंट्स जो हैं ये लिख सकते हैं कि भाई एमएनसीज को थ्रेट्स, एमएनसीज से थ्रेट हो गया, रिडक्शन इन बजटरी सपोर्ट हुआ, फिर जो है इंक्रीज कंपटीशंस बढ़ा, फिर आप मोर डिमांडिंग कस्टमर बन गया, ये सारे पॉइंट्स जो हैं आप लिख सकते हैं। तो ये चैप्टर जो है लगभग बच्चा खत्म हो चुका है। इस चैप्टर में इतना ही टॉपिक था जो आपको पढ़ना है, बाकी जो टॉपिक मैंने नहीं पढ़ाया वो आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, ठीक है जी। तो ध्यान रखिएगा ये टॉपिक हमने कंप्लीट कर लिया है। अगले लेक्चर में हम लोग अगला चैप्टर that is planning हम लोग शुरू करेंगे और प्लानिंग को हम लोग दो तीन लेक्चर में ख़त्म करेंगे जी, ठीक है। तो जुड़े रहिए। अब Edugram Learning पे रेगुलर आपके पास वीडियो आने वाली है और आपके एग्जामिनेशन तक आपका साथ ये Edugram Learning आपको बनाए रखेगा। आप एग्जाम का प्रिपरेशंस करें और आपको बीएसटी, अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स के भी वीडियोस आपको जल्द मिलने लगेंगे। आई I mean mean, आपको अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स के वीडियोस भी आपको मिलने लगेंगे। चलो जी, thank you so much. तो Edugram Learning का प्यार बनाए रखिए, हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारे चैनल्स को शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स को हमारे चैनल्स के बारे में बताइए ताकि वो यहाँ पे आकर के अपने नॉलेज को इन्हांस कर सके, अपने स्टडी को कंप्लीट कर सके। Thank you so much, bye bye.